कई सारे एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जो अभी वर्तमान समय में कहीं ना कहीं जॉब कर रहे हैं, लेकिन वो सिविल सर्विसेज का प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हाउस वाइफ ही हो सकती हैं। उनका कहना यह है कि जॉब करने के बाद या घर का काम करने के बाद सिर्फ चार से पाँच घंटे उनके पास मिलते हैं, तो क्या इस इतने वक्त में एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है?
हम्म हम्म। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने सारे जो एग्ज़ाम्स क्रैक किए वो भी जॉब में रहते हुए ही किए हैं। पहली जॉब मेरी 2006 में लगी, उसके बाद फिर भी मैं लगातार एग्ज़ाम्स क्रैक करता रहा।
जी,
तो सारे एग्ज़ाम्स मैंने जॉब में रहते हुए क्रैक किए हैं। और आप, मैं ही नहीं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ पे लोग जो है हाउसवाइफ रह करके भी या फिर कोई जॉब में रह करके भी एग्ज़ाम क्रैक करते हैं।
बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं।
इनफैक्ट मैं इस चीज़ को ऐसे लेता हूँ कि ये जो जॉब में रहना, इसको आप दो दृष्टि से देख सकते हैं। एक दृष्टि तो ये है देखने का कि अरे आपके पास समय कम मिलता है, दूसरा दृष्टि है इसको देखने का कि आपके पास कुछ तो है। एक ऐसा Competitive Exam का एस्पिरेंट जिसके पास कुछ भी नहीं है, उसके कंपैरिजन में आपके पास कुछ तो है, एक ऑक्यूपेशन है। तो आप जो अपना आपका समय आप देंगे वो क्वालिटी टाइम देंगे। आप जो चार घंटे में पढ़ेंगे, आपको बस ये फोकस करना है कि जो आप चार घंटे जो पढ़ाई कर रहे हैं उसमें क्वालिटी हो, वो वो प्रोफेशनल अप्रोच हो।
जी बिल्कुल।
तो अगर आप इस तरीके से आप देखेंगे तो आपका जो जॉब वाला एस्पेक्ट है वो भी आपके फेवर में जाएगा, क्योंकि आपके दिमाग में कोई प्रेशर नहीं रहेगा कि आपके पास कुछ नहीं है, आपके पास हमेशा एक प्लान बी रेडी रहता है। तो ये उल्टा आपको और कॉन्फिडेंस दिलाता है कि अरे जो होगा होगा, मेरे पास तो एक एग्ज़ाम है, मैं विदाउट फियर जो है जो है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई।
हम्म, आपके पास में बैकअप बना हुआ है तो आप फ्रेश माइंड से पढ़ सकते हो। और जैसा मैं मैंने पहले भी आप लोगों से कहा है कि कोई मैटर नहीं करता आप जॉब में हो, आप हाउसवाइफ हो, अगर आपका गोल क्लियर है, आपका टारगेट क्लियर है तो आप बिल्कुल अचीव कर सकते हो। हाँ, जैसा सर ने बताया कि मैटर ये करता है कि जितना आपके पास में समय है या फिर जो भी आपको वक्त मिलता है, चार घंटे पाँच घंटे, उसे आप किस प्रकार से यूटिलाइज कर रहे हैं, क्या बेहतर तरीके से कर रहे हैं या ना कर रहे हैं, डिपेंड इस पे करता है।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।